असलाम अलेकॉम अमीद करता हूं सब दोस्क्राइब कर रहे होंगे और सारे ना प्रॉफिट में ट्रेड कर रहे होंगे आज दो क्वेस्टन है एक क्वेस्टन तो छोटा से आप लोगों ने पहले मुझे कुमेंट्स में यह बताना है कि वीडियो की लेंद्स जादा तो नह ठीक है तो आप लोग भी जेन में इसी तरक्षा करें कि सबसे पहले बूम के होंगे और फिर क्रेश के फिर फाइफंडर के फिर क्रेश त्रींडर के तो जिसने जो पेर जिसका फेवरिट है आप उतनी वीडियो जाना स्किप करके वह अपना पार जाना वह भी देख सकते ह अच्छा दूसरा क्वेस्टन आज का बहुत ही इंपोर्टन वो पता क्या है वो है कि SL जो हिट होता है हम लोगों का ठीक है SL जो है ना हिट होना कोई बड़ी बात नहीं है अब आप लोगों को मैं एक लाइव इंट्री जो कल मैंने अपने ग्रूप में शेयर की थी थी ना करते हैं ना ठीक है एक टील लगा लिए उस टील से मार्केट ने स्पाइक देना है कि नहीं देना उसके 50% चांस ही होते हैं ठीक है मार्केट ब्रेकट कर दे या मार्केट स्पाइक दे दे सिर्फ इतना ही उसके अंदर जो है ना वो फरक होता है यानि कि दोनों के चांसे 50 50 परसन होते हैं हमें कॉंफिटेंस इसली होता है हम लोगों इनलसिस की होते हैं हमें लग रहा होता है कि हमारे चांसिस जो ना स्पाइक के 90 परसन हो ठीक है तो मैं आप लोग एक बात जो ना वह समझाता हूं कि एसल जो है ना वह कोई इतनी बड़ी बात नहीं है इसके अंदर है जो है ना वह एसल हीट हो जाना ठीक है जो में चीज है ना वह है कि जो सेट आप लोगों ने ट्राइड कर लिए उसको ट्रेड कैसे किया जाता है अब बात कैल इस तरह हुई सी एच वन का ना यहां पर स्प्लाय जोन था यह वाला ठीक है यह वाला अब इसके उपर जी दो दो कंडल अची थी नीचे भी कंडल अची थी ठीक है तो हम एक्सपेक्टिड मूव थी ना हमारी वो था कि यहां से मार्कीड स्पाइक देगी ठ ठीक है अब आप लोगोने ज़रा घोहर करना है कि हम लोग ठीट करते हैं मैंने जो आना E1 का जोन वो मार्क कर ली ऐ ऐसे यह मार्क कर लिया ठीक है बाकियों ने भी मार्क कर लिया कबी भी आप लोगों ने मैंने आप लोगों को बड़ी दफ़ा बताया कि कबी भी ऐसे नहीं होता है कि यह जोन है ना इसके अंदर आप लोग ने ऐसे नहीं करना है कि मार्केट यहां पर आई यह ऊपर को ट्रेड ज जने वाला है आप लोग ऊपर को जाते जाने ठीक है यहां पर ट्रेड ने नहीं पूट करनी आप लोगों ने वेट करना है कि जब तक मार्कीट इस zone के अंदर को rejection नहीं दिखाती और आप लोग यह देखें market नहीं यहां पर single spike की rejection नहीं दिखाई है ठीक है अगर market rejection दिखाती तो हम लोग छोटे time frame के अंदर entry लेते M5 के अंदर या M15 के अंदर ठीक है हमेशा जो है trade छोटे time frame के उपर होती है ठीक है अब market नहीं रुकी तोड़ दिया हमने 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 सोच लिए यह zone जोना market नहीं फेल करती है ठीक है अब हमने यहां पर trade लगाई नहीं लगानी उसी सूरत में जब market यहां पर rejection दे जैसे ही market यहां पर rejection देगी फिर market एक range बनाती है just like के यह market ने के rejection दी है अब यहीं कहलें ठीक है यह market ने जो है ना in case rejection दी है ठीक है अब market ने क्या किया किया कि इस zone के अंदर एक छोटा सा यह देखें रिजेक्शन दी है फिर market ऊपर चली गी फिर break यह फिर वापस यह जोन के अंदर आई है अब आपकी range बन गई है यह वाली ठीक है अब जब आप यहां पर entry लेंगे उसका मतलब क्या होगा उसका मतलब यह है कि sellers का pressure आ चुका है जब वो यह वाली move है जब market ऊपर जा रही थी तो यहां पर तो sellers का pressure नहीं था देखें बा market ने rejection दखाई से बड़े time frame में आजाते हैं यह देखें अब market यह वही zone है market ने इसको break किया करने के बाद इतना के वह zone था अब देखें जब market ने range बना दी है अब दे स्पाइक पर स्पाइक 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 पर स्पाइक जोना इसे zone के अंदर लाद रहें तो आप लोग ने बनाया आप लोग उसको trade किस तरीके से करते हैं ठीक है अब आप लोग मुझे बताएं कि यह एक नहीं चीज़ आप लोग को मिली है कि नहीं मिली है यह जीज़ जोना 100% लोग जोना इसके अंदर लाउस करते हैं सिर्फ इस चीज़ की वज़ा से और मैं अमीद कर पिर आदी ठीक है और फिर यह मौनिंग स्टार बन गया यह बाई की केंडल है यह जो इवनिंग स्टार नीचे ऺतANS आ था मार्के ने मुव दे दी जब मार्के ने मूव दे दी आब हमें अंदाजा हो गया को भाई मार्केट यहांसे चलती वह ए तो आ रही थी बायर्स के स ठीक है फिर आप लोग ने इसके अंदर लिमट पुट करना शुरू किया है और फिर मारके ने मूव दी है कितनी बड़ी मूव दी है मारके ने ये मूव दी है यहां से लेके 704 से लेके fix05 यानि के 100 पिप्स की मूव दी है और ये safe तरीन मूव थी limit कहां से कहां तक लगाई है यहां से भी अगर आपने लगाई हूं ना 886 से तो यह आपका 709 यानि कि आपके कोई 20 पिप्स बनते हैं ठीक है 10 पिप उपर SL रख लें आप तो अगर नहीं 10 पिप SL लखना तो इस तरह एक TL ड्रॉा कर लें ठीक है तो यह आप लोगं का 20 पिप का SL हो जाएगा उपर SL लगा दें ठीक है वनना बेहतरी तो यही था कि जैसे यह जोन ब्रेक करें फिर इसको जोना वो निकल जाए तूंकि 10 पिप का SL जोना वो कोई करें तो अराम से फर्क जोना वो क्लियर हो जाता है ठीक है यह पॉइंट मैं इसलिए इस पर इतना जोर लगा रहा हूं कि अनैल्सिस वह आप लोग डिली करना सी की रहे हो लेकिन यह उस पर ट्रेड करना जोना वो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और बहुत ही सेटप के खलाफ हूं और सेटप के जो हैंना वो हक्त मैं हो कि सेटप जो हैंना वो आप एक बंदे को 10 दफाफा बताएंगे ना तो जो उसके बाद 11, 12, 13 तो उसके बाद वह करेंगा सेटप के बाद खुद बनाएगा आपके सेटप देखेगा तो उसको खुद ही यूट्यब पे उपर सेम तो सेम यही चीज़ होगी ठीक है लेकिन उसमें मैंने यह सोचा है कि संडे को यह सेटे को एक्स्टर क्लास रखा करेंगे जिसमें लाइव क्वेस्टिन जो हम किया करेंगे मैं उसके आप लोगों के लाइव आंसर किया करूंगा अगर मजीद किसी क यहां पे जो हैना सेलर्स भी एक्टिव हो गए हैं तो आप लोग चोटे टाइम फ्रेम के अंदर जाएं अगर आप लोगो कोई अच्छा जोन मिलता है या कोई अच्छी टील मिलती है जैसे यह ठीक है तो आप लोग इन चीज़ों को अब ट्रेड कर सकते हैं उसकी वज़ यहां पे सेलर्स आ चुके हैं लेकिन एक बात आप लोगों ने साथ में यह भी जेन रखने हैं यह क्या बन रहा है ठीक है यह आप लोग देख रहे हैं अगर तो जब भी रेंज बनती है न तो उसमें आपने सेलर्स और बाहर दोनों के बरबर जोना वो सेट अप ड्रा करन चीज बड़ी हो गई है लेकिन फिर भी अगर मार्केट इसको ब्रेक करती है तो यहां से मार्केट उपर भी निकल सकती है ठीक है दोनों चीज़ें आप लोगों ने जिए निम रिखने इस टील के उपर आएगा आप लोगों ने करें इंट्री लेनी भी तो इसका मैक्सिम देखें काफी जोनों से जो है ना मेरा गला भी खराब है तो ज्यादा फोड़े सो अखर खरायट होती है तो यार इसको ब्रदाश कर लिए जगा तो यह देखें जरा हम लोग जो है ना वो हमेशा बड़े टाइम फ्रेम से लेसे स्टार्ट करते हैं यहां पे हम लोग कर दो करेगी अपने प्यसर लाइस के लिए अगर मार्किरन ने ऐस वा यह ऐसा हुआ है भ Bluetooth लोग जो है तो मैं वह थे खर जाना वह भी से कए हो जाना रहा हो यह वो भी रहा था यह जो है्शना को यह न ब्रू पाय प्जो लगाई नहीं यह मुझे लग रहे है कि यहाँ स जाना वो मेरा आज का टार्गट पूरा आजए कर जब तक आप लोगों को वीडियो पहुंचेगी ना तो यह कहीं का कहीं निकल जुगा होगा यह बात भी आप लोगों मैंने समझा नहीं मैं भी आता हूँ पहले मैं आप लोगों को सेट अप दिखा दो यह देखें दर जब मार्किट H1 की इस TL के पास आई ना एच 4 की इस TL के पास आई मार्किट ठीक है तो मैंने आप लोगों को बताया कि जब भी मार्किट ने किसी बड़े टाइम फ्रेम के जोन या TL को टुच करना होता है वहां से रिजेक्शन देनी होती है या कोई भी मूव दिखानी होती है तो मार्किट उसके पॉर्डिंग लिए चोटे टाइम फ्रेम में एक सेट अप बना देता है विक सेट अप जिसको बोलते हैं यह देखें जरा हम 5 के अंदर मेरे ख्याल में कोई 2 गंटे इसको लगे होंगे यह सेट अप जोना बना दिया यहां पर जोना उसने एक क्या बन बनता था बड़ा ही चोटा यहां से एंटरी लेते इस तरह मैंने किया ठीक है मार्किट ने जनए यहां से 100 पिप की जैना वो मुव डिए बेसिकली मूव H1 की PL की है H4 की PL की है इसकी मूव है बेसिकली लेकिन इंटरी हमने M5 के अंदर ली क्यों ताकि हमारा SL छोटे से छो कि जब तक ये break market break करके इसके उपर जो है ना वो close हो candle, ठीक है? वो close हुई भी लेकिन फिर भी market नीचे आरी, इसका मतलब कभी market के पर सुतने पाहिर से नहीं है कि इस TL को break करके market उपर निकले, ठीक है? अगर ये TL break करती है, फॉर वाली नीचे closing देती है then तो confirm है कि यह sell जाएगी जाएगी ठीक है तब आप लोगों ने इसके अंदर इंट्री नहीं लेनी तब जो बंदा इसके अंदर hold करेगा ना वो मर जाएगा वो फिर ये कहेगा कि B1 जो है ना वो gambling करता है broker ऐसे करता है हम गए हमारा account वाश हो गया सारा कुछ हो गया तब होगा जब आप लोग इस टील से उपर है तो आप लोग उपर है जब नीचे आगे ना तो बेशक इससे आने के पंदरा फिप के बाद ही market spike दे ले आप लोगों ने अपनी psychology खराब नहीं करनी है जब एक तो बजाहरन हमें एक range तो लग रही है लेकिन range के अंदर भी market देखें अब ये 200 पिप की तो कम से कम range है बलके 300 पिप की तो 300 की range है अब हम ऐसे तो नहीं कर सकते हैं कि उपर से ट्रेडें लगे हूं या 300 पिप नीचे को hold कर ले पाई की नहीं इसके अंदर भी फिर सब 40 TL हम लोग ने draw कर लिए ठीक है ये देखें मार्कर इसको follow करते ही उपर आरी जैसे इसको break किया ट्रम से नीचे आगी फिर से एक नया उसने structure बना दिया अब फिर हम इस TL को follow करते हैं जैसे ये TL टूटेगी हम फिर इसको छोड़ देंगे ठीक है अगर हम लोग H4 की TL पर रह 35 बिड़ तक का जो हैना वो लॉस हो सकता है इससे ज्यादा लॉस है नहीं होगा ठीक है सारी ट्रेडिंग अंदर गेम जो हैना वो लॉस और profit को control करने की होती है अनलसी सारे कर ही लेते है ठीक है तो अब इजो है ये TL ट्रेड के लिए अच्छी है ठीक है ये 4 की लेकिन अच्छे तरीके से trade करेंगे अब हम जाते हैं क्राइश-thorzen के ऐपर क्राहें कि अगर हम लोग बात करें ना क्रैश के अन्दर ये देखें यह हम लोग ने उना ł एक एरिया आज़ना वह और माग किया हुआ था है। यानि कि एक range जो हैना वो मार्की हुई थी resistance और sport के बीच में ठीक है तो उटके बीच में एक थोटी minor resistance और एक मजीद जो हैना वो range भी बनी थी ये वाली ठीक है और वो जो हैना वो break हो गी थी परसों अब देखें कल हमारी prediction भी यही थी कि market जो हैना यहां तक आएगी फिर यह यहां पे आके market ने कोई rejection दिखाई है कोई rejection नहीं दिखाई जब market ने यहां के कोई rejection ही नहीं दिखाई तो हम कभी भी यह रिजूम नहीं कर सकते के buyers market में आ गए है अगर market यहां पे आके rejection दिखाती रोजी बनाती inverted hammer बनाती या कोई पी candle evidence देती ठीक है यहां पे stop करती 3, 4, 5 6 गंटे का तोटे टाइम फ्रेम के अंदर रेंज बनाती तो हमें पता चलता है कि बायर्स आगे हैं अब हम इसको बाय करेंगे मार्केट ने नहीं किया उसको ब्रेक करके नीचे आगी ठीक है जब यह ब्रेक हो गया अब हमारे अगला काम क्या हमारे पास सिंपल यह है कि हम लोग इसके रीटेस्ट का वेट करें च्दै खाल पाता ने ने नीचे को ब्रेक हो गया अब जो है न यहां से market retest करके नीचे आ सकती है लेकिन वोई बात setup हमें कौन देगा M15 देगा तोटी से भी range बनी है अभी और range का wait करेंगे ठीक है इसी तरह M5 है इसके अंदर भी range बन रही है लेकिन अभी यह enough नहीं है तोटी से long move देने के बाद वापस इस range में market आएगी तो उसको अची range consider करेंगे फिर उसके उपर जाना वो entry देखेंगे ठीक है लेकिन एक और चीज जो है ना इसमें थोड़ी सी deadly है वो पता क्या है यहां भी इसका retest है इसके फौरन उपर ना एक zone है यह वाला पॉसीबल है कि यह जो zone है ना इसको इतना उपर खैंज ले उपर इतना खैंज ले और फिर retest जो हैना वो बनता तो यहां से है लेकिन possible है कि retest यहां से हो जाए उसकी वज़ए पता क्या है उसकी वज़ए यहां पर sellers बड़ा ज्यादा बढ़ए है ठीक है यह कैंडल देखें उन्होंने तकरीबन 100 पिप की जो है ना वह कैंडल लगाई यह इतना ज्यादा जाना वह सेलर पैठा हुआ है ठीक है तो यह आप लोगे बात जहन में रखनी है अगर रेंज इसी रीटेस्ट के ऊपर बन जाती है अच्छी चोट राइं फ्रेम में तो यह इंट्री पॉइंट होगा अगर नहीं होगा तो पिर हमारा यह तो मस्ट इंट्री पॉइंट होगा ठीक है तो सीवन के अंदर आप लोगे यह बात पर थी के अंदर न यह देखें जड़ा कल न हम लोग बात कर रहे थे अभी वाइफए अंडर की नहीं यहां पर भी मार्किना मार्किने क्या किया था इस हमारे पास यह एक डियुक्तिए है इसको ब्रेक करके ब्रेक किया था अब हम जो एक्सपेक्टिड थी ना मूव वह भी कि यहां मार्केट इस वापस उठेगी या इस पोर्ट से वापस उठेगी ठीक है लेकिन चुणके यह सारा ऐरिया जो ना यह देखेए कर रेंच टाइप का एरिया जो रेंज वला एरिया होता ना उसके अंदर सेलर जो बायर जो गरीबन जो eu equal होते हैं ठीक है तो market किसी भी direction को जो है वो move दिखा सकती है तो हम लोगों ने क्या किया कि यह TL अभी दूर थी कि यह जो sport area ना यह भी थोड़ा सा दूर था लेकिन उससे पहले आते आते market ने क्या किया कि यहां पे ना एक यह वो ही देखें यह wedge type जो है भी SL नी बन रहा था एक्सेक्ट यहां से इंट्री लिए और इसने 100 pip की जो है ना बलके 170 pip की move जो है ना वो कल market ने दी है ठीक है और यह देखें वही भी तकरीबन तीन जो है ना वो आपके page के अंदर जो है ना वो व clicked कि अब इसका repeat ढूभा यहां ते हम dzi» हने हुए ना लगा उती हम लोगों को यहां ता कि यही लगता रहना था कि यह क्या है यह buyers है। अब अगर हम लोग यहां पर बाइर्ज की अड़ी लेना शुरू कर देते ना तो लेते लेते हम लोगों ने यहां तक आ जाना था कहां तक 305 तक यानि के 50 PIP यहां तक हम लोगों ने पनी लिमट ही लिगा दे ली थी और पिर जब यह ब्रेक होना था एरिया फिर हमसे 1-1 PIP बरद वो हमारी फेवर में रहेगी कि नहीं रहेगी ठीक है बेशे कि यहां से 15 स्पाइक मार्किट देगा उपर निकल जाए जो मर्जी हो जाए लेकिन हमने अपने अनेल्सिस के कोडिंग ही चलना है हमारी टील यही कह रही है कि इसका री टेस्ट हो रहा है अब यह नीचे आएगा तो हम इसके नीचे आने का वेट करेंगे ठीक है अब यह किस पॉइंट पर आगर रुकता है जिस पॉइंट पर आकर यह रुकेगा वो मैंने इसको कुछ इस तरह से मार्क किया हुआ हुआ है भी मैं जो ना थोड़ी दिर पहले इसको मार्क कर रहा था चाहिए यह एच वा यह वाली टी एल और एक यह वाली टी एल इन दोनों के पीच में पाइर्स का फ्रेशर क्या है ज्यादा है तो मैंने यह वाला एडिया जो है अब नेक्स्ट मॉफ के लिए मार्क करके रख लिए है मैं आज के दिन इसका वेट करूँगा अगर मार्किट इस जोन के अंदर आएगे ने 266 से लेके 223 इसके बीच में आके को रेंज बनाएगी M30, M15 ये M5 के उपर तो मैं यहाँ पर इसको ऐसा बाइर कंसीडर करके फिर इंट्री जोना इसके अंदर लोगा अदर्वाइज मैं इसके अंदर इंट्री नहीं लोगा मैं इसका वेट करूँगा ये नीच बन रही है, ठीक है, मार्केट ये जोना इसका हिस्टरी का लोगा पॉइंट है, ये इससे पहले इतना लोग नहीं आया, अब ही अगर यहाँ पर आएगा तो हम इसको लोग बाय करेंगे इसको, ठीक है, और मजीद टाइम फ्रेम में देखते हैं, यहाँ पे एक फ्लैग ब वेट कर रहा हूँ, जैसे ये कुछ बीज में स्पोर्ट भी आ रही है, तो मैं अभी इसका वेट कर रहा हूँ कि यहाँ पे आये, यहाँ पे, और फिर D1, H4 के अंदर कोई इच्छा सा रेंज बनाए, फिर हम इसको एक दफ़ा लॉंग पाए, जो है ना, वो तरेंगे, अ का मूड है, भी ऐसाच मुझे इसके अंदर ना, आज के दिन में कोई इतना जबर्दा सेट अप जाना, वो नहीं नज़र आ रहा है, आप लोग भी कोशिश करेंगे, जो उपर वाले चाहरें ना, बूम, क्रेश, बूम, फाइफ, अनर, ये तीन, इनके अंदर जाना, वो स क्रेड करने की कुछिश करें, अगर आप लोग का कोई क्वेस्टिन हो, तो आप लोग मुझे से पूछ सकते हैं, थैंक यू,